बिहार के इस मजार पर पहुंची महभूबा बिहार और कश्मीर का क्या है रिष्टा? कौन थे अंतिम मुस्लिम कश्मीरी शासक? बिहार में 30 जून को विपक्ष की बड़ी बैठक हुई जिसमें विपक्ष की लगबग सभी पार्टिया माजूद रही इस बैठक में साल 2024 के चुनावों में किंद सिरकार को टकर देने के लिए बाचीत हुई ये तो बात सभी जानते हैं कि क्या आप ये जानते हैं कि इस बैठक के लिए जम्मू कश्मीर साई पूर मुख्य मंत्री महबूबा मुफ्ती बिहार के नालंदा में एक मजार पर पहुँची ये मजार यूसुफ शा चक की है यहाँ पर उन्होंने चादर भी चड़ाई लेकिन सवाल बनता है कि आखिर महबूबा मुफ्ती का इस मजार से क्या रिष्टा है इस मजार के जरिये बिहार और कश्मीर का नाता है दरसल बिहार में नालंदा जिले के इसलामपूर परखन के कश्मीरी चक और बेजबग गाओं का कश्मीर से गहरा लगाव है कश्मीर के अंतिम शासक यूसुफ शा का इतिहास यहीं से जुड़ा हुआ है उन्होंने अपनी जिंदगी का आखरी वक्त यहीं बिताया इस बात का सबसे बड़ा सबूत है कश्मीरी चक में यूसुफ शाह और उनकी पत्री हबग खातून का करीब 400 साल पुराना मजार यहाँ 1977 में जम्मू कश्मीर के पूर मुख्यमंतरी शेक अबदुल्ला भी आ चुके हैं इस्थानिय लोगों के माने तो यूसुफ शाह कश्मीर से तालुक रखते थे इसलिए बेजबग गाउं के पहले एक गाउं है उस गाउं का नाम कश्मीर चक रखा गया है इसके पीछे का इतिहास मुगल शासक अकबर के जमाने से जुड़ा हुआ है गाउं के बुज़गों के माने तो मुगल शासक अकबर पूरे भारत के साथ आजाद कश्मीर को भी जीतना चाते थे इसलिए उन्होंने साल 1586 में सैनिकों के साथ कश्मीर पर धावा बोलने की तयारी की हालकि संख्याबल जादा होने और बहतर सैन्य कोशलों के बावजूद मुगल सैना यूसुफ शा को हरा नहीं पाई जब मुगल सैना ने ये महसूस किया कि हालाद बहुत कठिन है और लडाई से कोई भी फायदा नहीं होने वाला तब मुगलों ने चाल चली उन्होंने एक रन्नीती बनाई यूसुफ शा को शांती वारता के लिए आगरा के शाही दरबार में आमंत्रित किया युवा राजा ने निमंतरन सुईकार कर लिया और अपने मंत्री और कमंडरों के मना करने के बावजूद भी आगरा के लिए रवाना हो चले लेकिन अगबर ने मुलकात के बाद यूसुफ शा चक को गिरफतार कर लिया कई दुनों बाद अगबर ने इस शर्त के साथ यूसुफ शा को रिहा किया कि वे लोट कर कश्मीर नहीं जाएंगे दिसंबर 1587 तक कैद में रखा यूसुफ शा ने इसलामपुर नालंदा की तरफ अपने रुक किया उसने कश्मीर चक नाम से ही एक नगर वसाया इसके बाद वो यहीं के होकर रह गई हाला कि इस मजार की हालत अच्छी नहीं है इसके विकास के लिए स्थान्य स्तर पर विशेश ध्यान नहीं दिया गया और महबूबा मुफ्ती ने भी इसके लिए सीम नितिश कुमार से अगरे किया है इसकी हालत में सुधार किया जाए और इसकी देखरे की जाए जाहिर है कि यूसुफ शा चक ने 1589 से 1586 तक कश्मीर पर शासन किया और वैसरतंतर कश्मीर के अंते मुस्लिम शासकों में से एक थे यूसुफ अपने पिता अलिशा चक के उत्रादिकारी बने जिनोंने मरने से पहले यूसुफ शा को ताच पहना है था अभी के लिए फिलाल इतना ही बने रहे ये वनिडिया के साथ